Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए आटे से बने हुए नमक पारे, जो कि एकदम खस्ता और क्रिस्पी बनने वाले हैं, बिल्कुल मार्केट की तरह ही। इसकी खास बात ये होने वाली है कि हम इसे विदाउट मैदे के बनाने वाले हैं और ये देखिए कितने क्रिस्पी ये बन के तैयार होंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के देख लेते हैं रेसिपी को और सीख लेते हैं बनाना। तो सबसे पहले एक बड़ी परात ले लीजिए ताकि जब हम आटा लगाएँ तो आटे को अच्छे से स्पेस में हम गूँथ सकें। अब मैंने यहाँ पे लिया है एक कप भर के आटा। क्वान्टिटी को आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद उसी कटोरी से वन फोर्थ कप यानी उस कटोरी का एक चौथाई भाग मैं सूजी ले रही हूँ। सूजी ना हमारे इस नमक पारे को क्रिस्पी बनाएगी और लंबे समय तक क्रिस्प रहेगा हमारे नमक पारों में। ऊपर से मैं इसमें डालूँगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, कम या ज़्यादा फिर से वही आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। और मैं ले रही हूँ यहाँ पे अजवाइन, जिसको मैं हाथ से ना मसल करके फिर डालूँगी। इससे जो है नमक पारे में अच्छा फ्लेवर आ जाएगा, फ्लेवरफुल हो जाएगा। अब सब चीज़ों को यहाँ पे बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद बीच में थोड़ा सा स्पेस बनाएंगे और थोड़ा थोड़ा करके ना हमें पानी डालना है। पानी याद रखिए एकदम से ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे। ऐसे में अगर आप एकदम से ज़्यादा पानी डाल देंगे तो हो सकता है कि आटा ज़्यादा गीला हो जाए। तो हमें आटे को एकदम गीला करके भी नहीं गूंथना है और एकदम टाइट भी नहीं गूंथना है, मीडियम सॉफ्ट ही रखेंगे आटे को। तो ये देखिए आप थोड़ा-थोड़ा करके मैं इसमें पानी डाल रही हूँ और आटे को मैं लगा रही हूँ। यहाँ पे आटे को अच्छे तरीके से हमें लगाना है। और अभी ना यहाँ पे मैंने कोई ऑयल का यूज़ नहीं करा है, मैंने इसमें सिर्फ सूजी डाली है। विदाउट ऑयल के मैं इस आटे को गूँथ रही हूँ और अच्छे से पंच लगा करके इसको मैं गूँथ लूँगी। तो फ्रेंड्स, नमक पारे बनाते टाइम हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें आटे को बहुत अच्छे से गूँथना है। बस यही वाला जो पार्ट है ना थोड़ा टाइम लेता है। अच्छे से टाइम ले करके पंच लगा करके आटे को हमें गूँथ लेना है, बिल्कुल स्मूथ इसको बना लेना है। ये देखिए अब मैं इस आटे को ना थोड़ी देर रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी, करीब 10 से 15 मिनट के लिए इसको ढक के रख देती हूँ। उसके बाद इसको दोबारा से ओपन करूँगी। आटे को 10 से 15 मिनट का रेस्ट देने के बाद ढक्कन हटा करके दोबारा से इसमें एक बार पंच लगाएं और दोबारा से इसको गूँथेंगे अच्छे से, ताकि जो हमारा आटा है ना वो एकदम इक्वल हो जाए। अब आटे को अलग-अलग पीसेस में डिवाइड कर लेंगे और मैं इसे 4 पीस में डिवाइड कर रही हूँ और उसके बाद हम इसके पेड़े बनाएंगे। पेड़े बना लीजिए पहले, इससे इजी रहेगा आपको जब आप आगे इसको कट करेंगे। तो मैं चारों को ले करके इनके पेड़े बना करके तैयार कर लेती हूँ। अब कोई भी एक फ्लैट सरफेस ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा सूखा आटा छिड़केंगे। मैंने थोड़ा ज़्यादा छिड़क दिया था, अभी मैं इसको आगे ना थोड़ा कम कर दूँगी। तो जो आटे की लोइयाँ मैंने बना के तैयार करी थी उसको इस तरीके से बेलन से प्रेस करेंगे। हमें ना इसे रोटी की शेप में बनाना है, गोल गोल। तो यहाँ पे मैंने आटा कम कर दिया, अब इसे लंबा लंबा करके मैं बेल लूँगी। अच्छा, हमें इतना बेलना है कि ये ना ज़्यादा मोटा हो ना ज़्यादा पतला, क्योंकि एकदम मोटा होगा तो वो क्रिस्पी नहीं होगा और एकदम पतला हो जाएगा तो वो कड़कड़ा हो जाएगा। तो ये देखिए बिल्कुल मीडियम साइज़ में मैंने इसको रखा है। अब यहाँ पर मैं पिज़्ज़ा कटर से इसको लंबी लंबी शेप में कट कर लूँगी। तो आप यहाँ पे ज़्यादा मोटा भी मत रखिए, ज़्यादा पतला भी करके मत कट कीजिए। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे कर लिया है। आप यहाँ पे पिज़्ज़ा कटर ना हो तो चाकू से भी इसको कट कर सकते हैं। अब सारे पीसेस को ना मैं अलग-अलग करके निकाल लूँगी एक प्लेट में। तो अभी तो मैंने एक लोई से ही ये बना के तैयार करे हैं, कट कर लिए हैं। अभी हम दूसरी लोई से भी बना लेंगे। इसी तरीके से मैं प्लेट में इकट्ठे करती जाऊँगी। अच्छा, यहाँ पे अगर आपको शेप बहुत ज़्यादा मोटी लगती है या लंबी लगती है ना, आप उसको कट कर सकते हैं। जैसे कि ये वाला था, ये मुझे थोड़ा लंबा लगा तो मैंने इसको कट कर लिया और शेप भी आप अपने अकॉर्डिंग दे लीजिए। चलिए ये तो मेरे हो गए। तो चलिए हमारे नमक पारे यहाँ पे कट होके तैयार हो चुके हैं। अब अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। तो एक कढ़ाई में मैंने रिफाइंड ऑयल डाला, उसमें मैं एक नमक पारा डाल के चेक कर रही थी कि तेल कितना गर्म है। तो स्टार्टिंग में ना मैंने गैस की फ्लेम को हाई रखा था इनको तलने के लिए, उसके बाद मैंने गैस की फ्लेम को कर दिया था मीडियम। तो मैं एक एक करके ना इस तरीके से नमक पारे को डालूंगी। एक साथ मत डालिए, क्योंकि अगर आप एक साथ डालेंगे ना तो वो आपस में चिपकेंगे, इसीलिए एक एक करके मैं इसमें नमक पारे डालती जाऊँगी। आप करछी से नमक पारों को चलाते रहिए ताकि वो जले ना। और गैस की फ्लेम यहाँ पे मैंने मीडियम ही रखी है, आगे पीछे करके इनको मैं चलाती रहूँगी। और फ्रेंड्स, हमें तब तक नमक पारों को चलाना है जब तक इनमें हल्का लाइट गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं किस तरीके से ये गोल्डन ब्राउन कलर के हो चुके हैं। आप इन्हें कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। इसी तरीके से बैच वाइज मैं सारे नमक पारों को तल लूँगी, उसके बाद आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो एक बैच से मैंने नमक पारे निकाल लिए, अब ये मैंने दूसरी बार के इसमें डाले हैं और इनको भी उसी तरीके से मैं तल लूँगी। और आप ये देखिए, ये भी यहाँ पे गोल्डन ब्राउन होकर के एकदम तैयार हो चुके हैं, इनको भी मैं निकाल लेती हूँ। ये जो नमक पारे हैं बिना मैदे के बन के तैयार हुए हैं। और नमक पारे तो एक ऐसी चीज़ है ना जो हमारे इंडियन फेस्टिवल्स में, चाहे होली हो, दिवाली हो या कुछ भी फेस्टिवल हो, तो ये बनते ही बनते हैं घरों में। इसी तरीके से आप भी अपने घर में आटे के नमक पारे बना सकते हैं और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं, क्रिस्पी भी होते हैं। काफ़ी लंबे समय तक आप इन्हें स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये देखिए कितने क्रिस्पी हमारे ये आटे के नमक पारे बनके हुए हैं तैयार। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए see you, tata, bye bye, thank you so much for watching.